डिवाइड देखे आप question number second देखो इसमें क्या करता है divide the given polynomial by the given monomial देखो जो polynomial है polynomial जिसमें आपके पास एक से ज़्यादा terms होती है वो polynomial होता है जैसे इसमें एक ये term है एक ये term है दो term होगी तो इसे polynomial बोह रहे हैं और ये term है तो इसको हम monomial बोलते हैं ठीक है ये चीज़ें आपने पहले पड़ी है नाइंज चैप्टर के अंदर ठीक अब देखो जारा divide करना है तो हम इसको divide कैसे लिखेंगे देखो 5x square minus 6x को divide करना है 3x से तो इसमें आपको क्या करना है देखो पहले उपर देख लो कुछ common आ रहा है देखो कुछ common आ रहा है तो देखते हैं देखो यहां पर 5 और 6 में तो कुछ common नहीं अब इन variables में चलते हैं इधर x square है और इधर x है तो इधर मतलब 2x है तो 1x अगर मैं यहां common ले रहा हूं तो यहां क्या बचाएगा 5 तो पहले से दा x minus 6 देखो ना नीचे 3 है तो मैं इसको 1 by 3 लिख सकता हूं ना और यह bracket में ऐसे लिख दिया तो इस तरीके से भी हम इसको लिख सकते हैं क्या बताओ समझ में आगी कहा नहीं में देख लो अब variable में देखो same है वाई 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 इनमें ना lowest देख लिए अगर ओ पावर किसकी है वाई 4 है तो वाई 4 हम common ले सकते हैं वाई 6 है जिसमें वाई 4 भी आ जाएगा वाई 8 में वाई 4 आ जाएगा ठीक है तो सबसे लोगेस कहा है वाई 4 तो यह हम common ले लेंगे वाई 4 common आया तो देखो 3 वाई आब देखो 4y मतलब यह जो यह वाई की पावर 4 आयए बाहर आपनल ले लिगा और यहाँ इतना बचेगा वाई 4 बचेगा समझ रहो ना बात को यह नहीं देखो न वाई 8 है तो वाई 8 को मैं ऐसे लिख सकता था वाई 4 इंटू में वाई 4 वाई की पावर क्या होता है 8 होता है अगर प्रोडक्ट में है यह चीजे तो पावर्स क्यों दती है और अगर यह दिवाईड में होती है चीजे तो फिर पावर्स माइनस होती है ठीक है तो देखो ना अगर मैं इसको ऐसे ब्रेक करता वाई 4 वाई 4 तो 4 बाहर चला गया तो क्या बचा यहां 3 वाई 4 अब जिसे माईनस में यह है 4 है यहां 3 allied four दो बचा है तो यहां कोई नहीं क्या रह जाएगा ठीक है और डिवाइन में कहें यह की पावर 4 अब जिए ब्रेक outta implication है संपज़ लिए बात को क्या बचा आपके बात 3 y 4 minus 4 y square plus 5 तो यह आपके पास इसका answer हो गया कि इतनी बात समझ में आ रही है ठीक है उसके बाद देखो next third part में third part में देखो क्या कहता है हमें कहता है x cube y square z square plus x square y cube z square plus में x square y square z cube bracket में और यहां 8 है और divide by this term में तो देखो इसमें भी हम ऐसी करेंगे देखो इसको लिखते है 8 x cube y square z square plus में x square y cube z square ध्यान से लिखना है यह सब नंबर plus में x square y square और यह है z cube और इसको divide करना है हमें 4 x square y square z square से तो देखो 4 2 the 8 यह हो गया ठीक है अब यहां पर देखो इसमें से कुछ comment आता है क्या तो देखो x को देखो पहले x cube यह इदर x square है x square है ठीक है तो x square बहार ले लेंगे मैंने बहुत है lowest power बहार comment ले सकते है तो 2 तो ही बहार और इदर से x square बहार आ ठीक है अब y में देखो इदर y square है y cube है y square है यानि की y square चोटा है तो y square ले लिया हमने मतलब lowest power बला z में देख लो इदर z square है z square है इदर z cube है तो z square हम comment ले सकते हैं ठीक है अब देखो main चीज़ यहां बचा क्या देखो y square z square बहार चला गया और इदर बचा x cube x cube में से भी x square बहार चला गया तो कितने x बचा इदर एक x बचा समझ बहा रहे हो ना बात को प्लस में यहां से देखो x square बहार चला गया और यह z square भी बहार चला गया y cube में से y square बहार चला गया तो कितना y बचा इदर y squared y squared y squared y squared z squared z squared cancelaway बचा आपके पास यह बचे आपके पास और यह दर X plus y plus Mir Z तो यह answer आगया आपके पास divide होने के बात ठीक है जी बताओ समझ में आ रहा है यह नहीं बिल्कुल ही simple है कुछ भी मुश्किल नहीं question to agree next यह ईसके फॉट पार्ट में तो हमें हैं समझ में आ रहा है हम क्या कर रहे हैं इसको डिवाइड क्या चक्वरण दی लिखा को और तो कि श्याहिगि रहा है थाकि वो कट जाया तो देखो जणे यह हमारे X हम बाहर ले लेंगे यहां क्या बच जाएगा एक 3x नए रहे जा गया है तो 2x बचत amplified हिंगा तो आउनसर आएगा इसका या रहा है हमारे पास एग र इसका अंसर आगया और इसका हुं ऐसे भी लिख सकतेucktे है x square plus में 2x plus में 3 इस 3 के से भी लिख सकते हैं clear है next question का last part question number second का fifth part जो है last है देखो इसमें यह दिया हुए हमें क्या दिया हुए P3Q6 minus में P6Q3 इसको divide करना है हमें P3Q3 से तो यहां भी again देखो उपर common देखो P में देखो common क्या इधर P3 है इधर P6 है तो मैं 3 वाला बहर ले सकता इधर Q6 से Q3 है तो low-west वाहर ले लेंगे Q3 हम बाहर ले लेंगे ठीक है अब देखो यहां bracket में बचा गया P3 बाहर चला गया Q6 में से Q3 बाहर चला गया Q3 कैंसल क्या बचा सिरफ Q3 माइनस में P3 इसका अंसर आगया बताओ समय में आ रहा है या नहीं बिल्कुस सिंपल से हैं ठीक है तो आपने जब डिवाइड करना है तो आपको देखना है पहले common लेकर ठीक है जो भी common आ रहा है उसे बाहर रखना है और फिर नीचे वाली टम से